बिहार विधानसभा के दो सीटों के उपचुनाव को लेकर हर पार्टी अपनी ताकत कैंडिडेट के लिए झोंक चुकी है, चाहे वो राजद हो, चाहे लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान की जो पार्टी है उसके उम्मीदवार श्रीमती मंजू देवी के लिए चिराग पासवान राष्ट्रीय अध्यक्ष पूरी तरीके से मैदान में उतर चुके हैं और लगातार प्रचार प्रसार कर रहे हैं। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं वो कुशेश्वर स्थान की है और विश-, विशरिया पंचायत की है, जहां श्रीमती मंजू देवी के लिए राम, चिराग पासवान पूरी तरीके से नाव पर सवार होकर पूरे का, जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, उत्साह के साथ मंजू देवी के लिए प्रचार प्रसार कर रहे हैं। कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि जिस तरीके से उनको पार्टी से अलग किया गया लोजपा से, उसके बाद से ही लगातार चिराग पासवान मैदान में हैं, चाहे वो विश्वास यात्रा की यात्रा हो या दो सीटों के उपचुनाव होने हो, लगातार जनता के बीच में हैं और कार्यकर्ताओं के साथ पूरा उत्साह के साथ श्रीमती मंजू देवी का प्रचार प्रसार में त-, पूरी ताकत झोंक चुके हैं चिराग पासवान। और एक बार फिर तस्वीरें साफ तौर से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से नाव पर सवार होकर कुशेश्वर स्थान के लिए श्रीमती मंजू देवी का प्रचार प्रसार कर रहे हैं और बारिश होने के बावजूद भी वो नाव पर सवार होकर उनके कार्यकर्ता, उनके नेता उत्साह के साथ जो है पंचायत में जा रहे हैं और जनता के बीच वोट मांगने का काम कर रहे हैं। ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से चिराग पासवान जो है अपने उम्मीदवार के लिए जो है जनता के बीच जा रहे हैं और वोट मांग रहे हैं। जो भी सरकार की कमियां हैं उसे उजागर करने का काम चिराग पासवान लगातार कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से 2020 में उन्होंने एनडीए से अलग होकर वो चुनाव लड़ा था, लेकिन भले उन्हें जीत हासिल नहीं हुई, लेकिन जेडीयू को कई सीटों पर उन्हें जो है हराने का काम चिराग पासवान ने किया था। वही जो है फिर एक बार देखने को मिल रहा है, क्योंकि जेडीयू जो है दोनों सीटों पर अपनी उम्मीदवार एनडीए जीत की सुनिश्चित के दावा कर रही है, लेकिन रामविलास पासवान की पार्टी जो है चिराग पासवान जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो साफ तौर से कह रहे हैं कि जेडीयू को इस बार भी करारी हार होगी और अपनी पार्टी को मजबूत करने में रामविलास लोजपा रामविलास पासवान की पार्टी को मजबूत करने में चिराग पासवान कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं और जनता के बीच जाकर वो तमाम चर्चाएं कर रहे हैं और नीतीश कुमार की कमियों को उजागर करने का काम लगातार जनता के बीच कर रहे हैं। चाहे वो विश्वास यात्रा के समय जो जनता के बीच जा रहे थे, उस वक्त भी उन्होंने कई मुद्दों को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला किया था और जिस तरीके से कह सकते हैं कि चुनाव प्रचार में अपनी पूरी ताकत झोंक चुके हैं और हेलीकॉप्टर छाप के लिए वोट मांगने का काम चिराग पासवान लगातार जनता के बीच जाकर कर रहे हैं। वहीं मजबू-, मजबूती से श्रीमती मंजू देवी के हाथों को मजबूत करने के लिए, रामविलास पासवान की पार्टी को मजबूत करने के लिए जो है चिराग पासवान कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं और जीत सुनिश्चित का दावा कर रहे हैं राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहें The HD NEWS के साथ और देखते रहें the HD news.